वेलकम बैक दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजीनर कुमार मनी सौगत करता हूँ आपके यूटूब चैनल जॉब इंडिया में दोस्तो एक नई नोटिफिकेशन लेकर आ चुका हूँ यल्यच यमसी लेडी होडिंग मेडिकल कॉलेज की तरफ से भरती आ चुकी है बिल्कुल आफिसली रिसर्च नर्स के लिए Research Officer के लिए Technical Assistant के लिए भरती सभी राजियों के लिए रखी गई है आप सभी लोग फार्म को अप्लाई कर सकते हैं आल इंडिया भरती है Salary 68,000 पर मौन्थ यहां पे आपको मिलने वाली है यहां बिल्कुल दो सेकेंड के अंदर आप लोग फार्म को अप्लाई कर सकते हैं जिसे आप लोग अंतिमतिरी 15 जन्वरी 2020 तो 15 जन्वरी तक आप लोग फार्म को भरेंगे जो सॉटलिस्ट जारी किया जाएगा 22-28 जन्वरी के बीच में सौट लिस्ट जारी किया जाएगा आप सभी का तो चलिए आपको लेके चलते हैं आप फीसली नोटिफिकेशन पर दोस्तों यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं रिसर्च एंड प्रोजेक्ट कमीटी लेडी होडिंग मेडिकल कॉलेज एंड औसोसियेटेड हॉस्पिटल्स न्यू दिल्ली पिनकोड यहाँ पे दिया गया है यहाँ से जो है भरती निगाली गई है रिसर्च एंड प्रोजेक्ट के लिए एक विकेंसी है एज लिमिट 35 एर्स रखी गई है 68,000 पर मॉन्थ आपको यहाँ पे सेलरी मिलने वाली है जिसमें MD, MDS, MBBS, BDS, MSC वाले अपलाइक कर सकते हैं साथी 2 साल का रिसर्च एक्स्पिरियंस चाहिए तभी आप लोग जो है रिसर्च ओफीसर के लिए अपलाइक कर सकते हैं 22 मॉन्थ का यहाँ पे टेनर रखी गई है जिसमें आप लोग जोब डिस्केशन चेक कर सकते हैं तो 22 महिने के लिए जो है आपकी भरती होने वाली है रिसर्च ओफीसर के लिए नीचे आप लोग देखिए रिसर्च नर्स के लिए एक वेकेंसी है युआर कटगरी तो आप सभी लोग अपलाई करिए सभी कटगरी के सभी लोग फार्म का अपलाई करिए एक वेकेंसी युआर कटगरी में है 32,000 रुपे नर्स की सेलरी यहाँ पे रखी गई है 30 years लिमिट रखी गई है जिसमें 19 महीने की जो है भरती होने वाली है इसमें BSC वाले अपलाई करेंगे BSC नर्सिंग वाले अपलाई करेंगे 1 year research experience है तो BSC नर्सिंग वाले जो है अपलाई करेंगे जॉब डिस्किर्शन यहाँ चेक कर लेना टेकनिकल असिस्टन के लिए 20,000 रुपे सैलरी दिये जाएंगे एक vacancy है जिसमें age limit 30 years रखी गई है 19 महीने की जो है यहाँ भरती होने वाली है जिसमें ग्रिजेशन वाले फार्म को अपलाई कर सकते हैं टेकनिकल असिस्टन के लिए देखिए आपको जो है एक single PDF बना लेना है उसके बाद पहले आप लोगों को जो है यहाँ पी जो नीचे फार्म दिया गया है उसको scan करना है और उसको PDF में convert करने के बाद जो है PDF को add करना नमबर टू आपको CV add करना है एक ही single PDF होना चाहिए इसके बाद जो है आपको documents जो भी qualification है जैसे BSC nursing है तो BSC nursing और इसके बाद आपको चौते नमबर में work experience तो यहाँ पर पहले form CV document education qualification उसके बाद चौते नमबर पर work experience इसके बाद जो है एक जो आपका single PDF है उसे आप लोगों को email कर देना है 15 जनुरी 2021 12 बज़े तक कैसे email करोगे email जब करोगे तो जो mail का subject है उसमें आपको जो है अपना name लगा देना है जिसे name क्या है तो मनीस यादव नीचे आप कौन से post के लिए apply करना चाहते हैं तो research nurse या research officer इसके बाद जो है आप लोगों को mail कर देना है mail करने के बाद जो है आप लोगों को sort list किया जाएगा sort list की जो date है 22 से लेकर 28 से जनुरी 2021 रखे गई है यह LHMC की website पर publish की जाएगी 22 से 28 से जनुरी के बीच में आपको जो sort list जाएगा इसके बाद जो है आपका interview होगा इसी की base पर जो है आपका selection होने माला है Lady Harding Medical College में जो है समीदा पर या भरती निकाले गई है लगभग 2 साल के लिए जो 2 साल 22 महिने मालो 22 महिने की जो है यहाँ पर vacancy निकाले गई है 19 महिने 22 महिने की vacancy निकाले गई समीदा पर तो यहाँ पर जो है साब साब बोला गया है कि temporary vacancy है और यह नीचे फार्म दिया गया है इसी फार्म को जो है आप लोगों को भर के इसको PDF में करना है और single PDF में जो है आप लोगों को सारे documents attach करके फार्म को apply करना है तो this case में link मिल जाएगी इस notification की download कर लेना फार्म को apply कर दिया फार्म बिल्कुल free है कोई पैसे नहीं लग र गया है इसे बस आप लोगों को copy करना है और copy करने के बाद जो है फार्म को copy करने के बाद जाके आप लोग चेक कर सकते हैं तो बिलते हैं नेस्ट वीडियो में धन्यवाज़ी अ की ऑछ नेसरो क्ली है की तो थागए लाद माँ वीडियो चू्छ सकता है बाताव वीडियों को आतावियों को चूगों कि जूमाएग लोगré नेसां रहता हैं जोटीज़कों को आयोओकोर है betक यह वीभरेक रुट